रिद्मी नोट 7 प्रो के अंडुए 10 के अपडेट के अंदर आपको रेन एंड स्नो की कुछ नए फिल्टर्स देखरें के बिलते हैं जो किसी इमेज के उपर एफट आपके फोन पर डाल सकते हैं तो हाई फ्रेंद्स राजे शेयर फॉम टेक्नोबस.net आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कैसे आप अपने रिद्मी नोट 7 प्रो के अंदर जो मियो 11 के अंडुए 10 का अपडेट है उसको इंस्टॉल करते हैं जो कि शॉमी यू का रों जो है वो फाइनली एविल यूज करना है और कैसे आप इनको इंस्टॉल कर पाएंगे तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह है रिद्मी नोट 7 प्रो और आज इसके अंदर जो रों हम रन कर रहे हैं वो है मियो वरिजन का मियो ए 11.2 यानि की शौमी 20.3.5 बीटा वरिजन जो कि Android 10 के उपर बेस्ट है यानि Android क्यू सिक्यूर्टी पैस लेवल आपको इसकंदर फेब्री 2020 का देखने को मिल जाता है अगर चेंज लॉक्स की बात करें तो चेंज लॉक्स में आपको दिखा लेता हूं क्या चेंज लॉक्स आपको इसके अंदर यह देखने को मिलती है तो यह देखे जो चेंज लॉक्स किया गया है कि Android 10 update for Redmi Note 7 Pro जो कि आपको मिला है इसमें अपडेटेट एंड्रोट सीकुर्टी पैच लेवल जो है February और मार्च का है सकेंदर काफी सारे लॉक्स की और Wi-Fi पास्वोर्ट रिबूट्स होते थे उनको फिक्स किया गया है और लॉक्स की पर हैंगिंग हो जाता था फोन वह इसको फिक्स किया गया है गैलरी के इंदर अपडेट जो है जो कि आपने शुरू में देखा है कि आपको डैनेमिक स्काइफ विल्टर संदर अब रें एंड्स नो मोट देखने को मिलता है जो कि एक तरिक्टी से आपको इमेज को वीडियो में कनवर्ट कर देता है और आपको रेंग और स्नो का एफेक्ट के लिए द देखने को बता है सबसे पहले चीज़ नहीं हुँ कि और इसमें परफेक्टली काम कर रहे है वाइ-फाई कॉलिंग बिफ्यक्टी काम कर रहे है क्वाइब अगर ध्यां से देखें आपको दोनों आइकन से ऑ ऐसे इसमें में जाता है उसके पर वाइफाई कालिंग के आपको की बात करें कि आप वीडियो कौन से मोड पर शूट कर पाते हैं तो उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ आप 1080 30 60 fps 720 पर बस यहीं तीन मोड पर आप शूट कर पाते हैं फोटो के इंदर जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक स्काई फिल्टर के अंदर कुछ नए मोड चाले है यह दो मोड हैं यह रीन और यह स्नो का इसे अपको पहले प्लेट करता हुआ नजर आ रहा अपको दिखा देशना कौन से वह इमेज थी इसके इन्दर हमैं एक स्नो मोड जैथी कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर लुक अपने फोन बे देखने को मिल जाता है तो केमर आप को बताया था कि अंदर कुछ नए चेंज़ के गए तो सिक्यूर्टी एप्लिकेशन में आप जाते हैं तो मैंनेज आप सके अप्षिन देखने को मिलता है आप की जितनी भी आप्लिकेशन से डाउनलोड की होगी उनको ट्रैक करता है कोई परमीशन आपके लिए और आपको एक नया option और देखने को मिलता है अब कुछ और इसके फीचर को भी चेक आउट कर लेते हैं इसको मैंने इंस्टॉल करका है अपने फोन के इसके ओपर अरड़ी मैंने एक वीडियो प्रा रखा है तो उसका लिंक आपको डिश्केश्यम बिल जाएगा जहां से आप जीकेम 7.3 को इंस्टॉल कर से इसमें नाइट साइड मोड पोर्ट्रेट मोड जो है सारी के सारी चीज और अगर अगर आप उससी टाम पे पने फोन के अंदर जो डाक मोड को एक्टिवेट करेते हैं तो जो आपकी FM की एप्लिकेशन है वह भी अब डाक मोड बे चली आती है तो यह एक निया फीचर जो है आपको एंडरेट में के अपडेट में आपको देखने को मिल जाता है आप कुछ और चीज़ा को चेक आउट कर लेते हैं सेटिंग में आपको और क्यागा चीज़ देखने को मिलता है तो वही आपको आपको नॉम्मल ऑप्शन देखने को मिलते हैं जैसे वाल पर कारसोल हो गया लॉक स्कीन ओनर इंफो इसमें कुछ ज्यादा चींजिस आपको आपको चोटे मोटे चेंज बिल जाएंगे जिसमें आपको हैडफोन रिमूर्ट बटन को रिए उसके आपको एक प्रोप्शन देख पाते हैं प्रोफाइल वीडियो फॉर इंकमिंग कॉल्स का भी आप याप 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 देख पा रहे हैं चीज जो आपको इसके देखने को मिलेगा होमश्कीन के निदर आपको रेगुलर और एपड़ वारा लॉट आपको मिल जाता है आप कर आपको यहां पे यहां पर यह और मृप आप लाप्शों में यह जाएं और उसकी अद्क प्सकृइश में जाए तो आपको चुछ और आपको देखने को मिलता है अब आपको होम स्कीन में एक और जाता है जिससे आप उसको गूगल डिसकवर के साथ रिप्लेस कर सेते हैं या उसको आप नन भी कर सेथे हैं कि कोई भी आप उस पर काम नहों या निकि कोई भी आप स्वाइब तो जो पर आपको प्यापन को देखने को नहीं मिले है कुछ अरंदर देखने को मिली कुछ और देखने को मिले होगे शेजिसे आपको देख पारे होें शेट फिलम एंप शेम लिया उड़ाउट आइकन साइज को हैं आपको यहीं पर हाईड एक आप यह नया उप्शेंग आपको मिल जाती है जैसे आप देख पारे है शोर सेजेशन और उपर वेमोरी स्टेटस आप देख पारे है कि 1.6GB और 4GB एविलिबिल दिखा रहा है इस नहीं हमारे फोन में वाल पेपर और थीम में आपको जालत देखने को नहीं मिला है वही डिफॉल्ट वाल में मिलते हैं अब आपको एक नए यूई के नदर देखने को मिल जाता है जिसको आपके सामने आपके फोन के ओपर विजिबल हो जाता है जिसमें आप अप लॉक को भी उपकर सेथे हैं या फिदन एप कुछ एप्स को भी हाइड कर सकते हैं अपने लॉक के सो जिससे एप्लिकेशन हाइ और उनको कोई भी आपके स्कीन के ओपर उनिपाह जो यह इक नए फीचर आपको यह पर देहिने को मिलता है एक ने ea खेंस ऐता रहे वड्लों अंधे उनृक्रे को मिलता है जिसकेंद्तर जेखने को मिलता है एक nämय यूए , आपको यह साथ क्योंक और तक को भी आप जाते हैं यहां से इसक्न पेस को आप युजिले यूच्च आप्शिन को पाते हैं तो यह सारी चीजिन आपको से पैंल के इंदर यहां तेकने को भी तेखने को मिल जाते हैं कि यूग सेटिंग पैल की बात करें तो कि अधिक आपको यह आपको यह आपको यह पूछ पर देखने को यह पिंदर मिल जाते हैं रोम इस ताइम पे काफी स्मूथ है और काफी परफेटली काम कर रहा है आपको कोई भी सच्छाइस इस अभी तक मुझे इसमें जाने को नही है अट जाते हैं जिसमें आप प्राइश्भी को टैग कर सकते हैं पीपले को टैग कर सेट हैं डहाथ साथ और को इसके अशों यह पहरीपर ऑपल मिल है और चीजी को चीजिशें आप और देख पाते हैं अगर बेंच्भाट करें तो क्या ग्रेम्टS चो कि PUBG आप कौन से मोड पर खेल पाते हैं तो मैं अगर PUBG को आपको सामने लॉंच करेता हूँ और गेम बूस्टर दिखाता हूँ किस तरीके से काम करता है तो यह भीज़ इस टाम पर आपके खेल सक्थादे हैं तो लो हैं अधि के ऊपरόσ जीandel करेंगे लिए और नग बीटॉंसर को आप शीक्रोस करेंगे但 रापके एंतेर्या सेटिंग को नॉट्स और आपके मैंसेज करते हैं व्टस dziad वियूंस करते हैं वट सेब्सेश कर्सेट डाटा को आफ या वाई-फाई को डिसेबल या इनीबल कर जाते हैं कुछ आपको गेम बूस्टर में आप देखने को मिल जाते हैं यह निगें तर्बो मोड में तो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी है तो अब बात करेंगे आपने इसको इंस्टॉल कैसे करना है जैसे कस्टम रिकवरी आपके हैं तो साथ होनी चाहिए उसके लिए आनलॉक होता है तो तो यह मैनु के बटन से अपने फोन को रिकवरी मोड पे बूट करेंगए और अपका फोन वह को पूसिया पिछ प्रिद्वारिक प्लैक कोई भी डीकवरी को अपने फोन के निदर यूज क पर दाटा कैश्टम इन सब को वाइप कर देंगे इंटरने स्टोर्ज को आपने वाइप नहीं जैसे ही आपके सारे पर्टिशन वाइप हो जाते हैं सिंप्ली आपने बैट चाना है इंस्टॉल पर जाकि उस रोम की फाइल को सेलेट करना है और उसको अपने फोन के अंदर इंस्टॉल करना है और स्वाइप कर देते हैं और रिबूट सिस्टम आप कुछी देर में आपका फोन जो है इस Android 10 बेस्ट रों के ऊपर बूट करेगा जो कि MIUI 11 पर पेस्ट है उसके बाद आप सारी चीज़ों को सेट अप करेंगे और Redmi Note 7 Pro बे Android 10 के सभी फीचर्स को इंजॉय कर पाएगे तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को सपोर्ट जबूर किजएगा लाइक, कमेंट, करेंगे और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाबाई